हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और आपका LIC एजेंसी का करियर बहुत बढ़िया चल रहा होगा। सो फ्रेंड्स, आज जो मैं आप सभी के लिए वीडियो लेके आया हूँ वो एक LIC का प्लान से रिलेटेड है और ये ऐसा वैसा प्लान नहीं है, ये LIC का एक ऐसा प्लान है कि जिसमें मान लीजिए कि आप पचास हज़ार रुपये हर साल सेव करेंगे तो LIC भी पचास हज़ार रुपये उसके ऊपर देगी आपको, यानी कि हर साल आप जितना पैसा डालेंगे उतना आपका LIC देगी, यानी कि डबल होगा आपका पैसा। तो बहुत ही ज़बरदस्त प्लान है और सबसे ज़्यादा बिकने वाला ये प्लान है। I am sure आप उस प्लान को जानते ही होंगे, लेकिन जिस कॉन्सेप्ट के थ्रू मैं आपको बता रहा हूँ शायद वो कॉन्सेप्ट आपके लिए नया होगा। आप इस प्लान को जो LIC का सबसे बेस्ट सेलिंग प्लान है उसको एक दूसरे तरीके से समझेंगे, उसका एक दूसरा ही रूप देखेंगे और ये वाला तरीका और ये वाला बेनिफिट और इस तरह से अगर ये फीचर अगर आप कस्टमर को बताएंगे so customer mutual fund stocks और बाकी सारी चीज़ें भूल जाएगा, because यहाँ पे उसे गवर्नमेंट की सरकारी कंपनी LIC का ट्रस्ट और बेनिफिट इंश्योरेंस का भी मिलेगा इस प्लान में। सो गाइज, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Investment Path. इस चैनल पे आप सभी को LIC से रिलेटेड प्लान कॉम्बिनेशंस की, प्लान की, नए कॉन्सेप्ट्स की और न्यूज़ की वीडियोस मिलेगी। साथ ही साथ इस चैनल पे आपको स्टॉक्स और म्यूचुअल फंड से रिलेटेड भी अब वीडियोस मिलेंगे जिससे कि आपका नॉलेज और बढ़ेगा। सो गाइज, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और मेरी पुरानी वीडियोस भी देखें, आपके ज़रूर काम आएंगे वो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी ग्रुप्स में, जिससे कि ये प्लान, ये सबसे best selling plan, best concept सभी इंश्योरेंस एडवाइज़र को मिले और सभी की लाइफ अच्छी हो जाए। सो गाइज, यहाँ पे अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं थंबनेल। तो सबसे पहले थंबनेल में आप देख सकते हैं लिखा है LIC का सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाला प्लान। बिल्कुल, ये LIC का सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाला प्लान है और इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं लिखा है कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की सालाना बचत पर LIC भी हर साल पचास हज़ार रुपये बचाएगी, यानी पचास हज़ार आप देंगे उसके ऊपर पचास हज़ार LIC भी ऐड करेगी, यानी कि हर साल जो आपका बचत किया हुआ पैसा है वो दोगुना हो जाएगा, यानी कि हंड्रेड परसेंट इंटरेस्ट। ये एक कॉन्सेप्ट है, हालांकि डायरेक्टली यहाँ पे हंड्रेड परसेंट इंटरेस्ट नहीं मिलता है किसी भी इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट में, लेकिन जिस कॉन्सेप्ट के थ्रू मैं बताऊंगा उस कॉन्सेप्ट के थ्रू आप जो ईयरली पैसे जमा करेंगे उस पे हंड्रेड परसेंट ही इनडायरेक्टली रिटर्न मिलेगा। कैसे ये कॉन्सेप्ट काम करेगा, कौन सा प्लान है, इसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में आपको मिल जाएगी।
आप सेव करेंगे 8 लाख रुपए इसमें और 28 लाख रुपए तक का मैच्योरिटी वैल्यू आपको मिलेगा विद इंश्योरेंस, यानी कि इसमें इंश्योरेंस भी अच्छा खासा आपको मिलेगा नेचुरल एंड एक्सीडेंटल डेथ पे। सो, बढ़ते हैं इस प्लान पे और जानते हैं कि प्लान में आगे क्या-क्या है। सो गाइस, प्लान और डिटेल्स में बढ़ने से पहले आप सभी को यहाँ पे रोकना चाहूँगा और एक नए ऐप के बारे में बताऊँगा जिसका नाम है Navi APP. इस ऐप के बारे में मैं यहाँ पे सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि आप सब भी थोड़ा सा आप कुछ पैसे जो हैं LIC पे तो करते ही हैं आप, साथ ही साथ आप Digital Gold में भी कुछ पैसे इन्वेस्ट कर पाएँ और Mutual Fund में भी कुछ पैसे इन्वेस्ट कर पाएँ। सो ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो ऐप है, ये सबसे बढ़िया ऐप है अगर आप गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, Digital Gold में तो, या फिर Mutual Fund में। बिकॉज बढ़िया इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आप एक रुपये से गोल्ड की खरीदारी कर सकते हैं, यानी कि अगर आपके पास एक रुपया हो, दस रुपये हो, सौ रुपये हो, हज़ार रुपया हो, आप उतने का गोल्ड खरीद के यहाँ पे रख सकते हैं और हर महीने या फिर जब भी पैसे हो आप खरीद के इसमें ऐड कर सकते हैं और कभी भी सेल करके प्रॉफिट ले सकते हैं। साथ ही साथ इसमें दस रुपये से आप Mutual Fund में भी इन्वेस्ट भी कर सकते हैं और अपने मनी को कंपाउंड कर सकते हैं और ग्रो कर सकते हैं। सो, ये ऐप डाउनलोड करने के लिए मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक दे दूंगा, आप उस लिंक के थ्रू ही इसको इंस्टॉल करें और रजिस्टर करें। रजिस्टर करके KYC करते ही चौंतीस रुपये आपके अकाउंट में, बैंक अकाउंट में डायरेक्टली आ जाएगा, आप उससे भी इन्वेस्टिंग शुरू कर सकते हैं। सो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक है Navi APP का, वहाँ से इसे इंस्टॉल करके KYC कर लें। अब बढ़ते हैं आगे जो हमारा मेन वीडियो का कंटेंट है। सो, सबसे पहले देखते हैं इसका प्रीमियम चार्ट। तो प्रीमियम चार्ट में आप देखेंगे कि जो फर्स्ट ईयर प्रीमियम है वो है इक्यावन हज़ार सात सौ उन्यासी रुपये, यानी कि पहले साल इक्यावन हज़ार सात सौ उन्यासी देने होगा। सेम आप हाफ ईयरली, क्वार्टरली और मंथली प्रीमियम भी दे सकते हैं। दूसरे साल से इस प्लान में आपको पचास हज़ार छः सौ चौवालीस रुपये का प्रीमियम देना होगा। तो ये तो रहा प्रीमियम। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मैच्योरिटी बेनिफिट कैसे मिलती है। तो इस जो प्लान है, प्लान की मैं नाम भी बताऊंगा, टेबल भी बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं सम एश्योर्ड बता देता हूँ कि सम एश्योर्ड है इसका ग्यारह लाख रुपये का। और अब इसमें ग्यारह लाख रुपये पे देखिए आप, जो हर साल आप जमा कर रहे हैं, जो मैंने आपको प्रीमियम बताया वो बताया आपको पचास हज़ार छः सौ चौवालीस रुपये। यहाँ पे आप इस टेबल में देख सकते हैं बोनस, बोनस इक्यावन हज़ार सात सौ रुपये मिलेगा हर साल, यानी कि पचास हज़ार छः सौ आप जमा कर रहे हैं और इक्यावन हज़ार सात सौ रुपये बोनस मिल रहा है। तो यानी कि आप जितना जमा कर रहे हैं उतना ही यहाँ पे बोनस भी मिल रहा है, यानी कि हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा रिटर्न। तो इसी कॉन्सेप्ट को मैंने यूज़ किया है यहाँ पे कि पचास हज़ार आप जमा करेंगे और पचास हज़ार के करीब यानी कि इक्यावन हज़ार सात सौ यहाँ पे बोनस भी मिलेगा हर साल पच्चीस साल तक, ठीक है। तो यहाँ पे इक्यावन हज़ार को आप देख सकते हैं कैलकुलेशन किया गया है इक्यावन हज़ार सात सौ इंटू पच्चीस, यानी कि बारह लाख बत्तीस हज़ार रुपये आपका बोनस ही हो जाएगा।
साथ ही साथ इसमें फैब यानी कि फाइनल एडिशन बोनस जो है, जो कि चार सौ पचास रुपये पर वन थाउजेंड सम एश्योर्ड पे है, वो भी मिलेगा, यानी कि चार लाख पचानवे हज़ार ये हो गया। और यहाँ पे जो मेच्योरिटी होगी पच्चीस साल पे वो होगी अट्ठाईस लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ रुपये का। आपका प्रीमियम कितना होगा? आठ लाख ग्यारह हज़ार चार सौ उन्नीस। इसलिए मैंने बोला था आठ लाख रुपये आपको जमा करना होगा और अट्ठाईस लाख रुपये से ज़्यादा इस प्लान में आपको मिलेगा। अब देखते हैं यहाँ पे टेबल। अब अगर आप किसी ऐप के थ्रू इसका टेबल इस तरह से प्रिपेयर करते हैं पीडीएफ, तो आपको इस तरह से दिखेगा। यानी कि 25 साल में आप प्रीमियम देखेंगे ईयरली इक्यावन हज़ार सात सौ उनसठ जा रहा है। नेचुरल डेथ पे जो कवरेज है ग्यारह लाख इक्यावन हज़ार का और एक्सीडेंटल पे बाईस लाख इक्यावन हज़ार का। दूसरे साल से पचास हज़ार छः सौ चौवालीस आप देख रहे हैं, चालीस की एज तक करना होगा। मैंने पच्चीस की एज से ये लिया है, यानी कि सिर्फ इसमें सोलह साल प्रीमियम पे करना होता है। तो यानी कि सोलह साल तक पचास हज़ार रुपये आप भी देंगे और LIC भी इसमें पचास हज़ार यानी इक्यावन हज़ार सात सौ रुपये का बोनस देगी। तो यानी कि हर साल आपका एक एक लाख रुपये सेव होगा, यानी कि हर साल आपका जो प्रीमियम है वो डबल हो रहा है। यहाँ पे पचास आप दे रहे हैं, पचास ये दे रही है, यानी एक लाख रुपये सेव हो रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे इसमें जो अमाउंट है वो मैच्योरिटी का आठ लाख ग्यारह हज़ार चार सौ उन्नीस और रिटर्न कितना मिल रहा है अट्ठाईस लाख सतासी हज़ार पाँच सौ। लेकिन ये तो बिल्कुल एक बेसिक सा टेबल हो गया। अब जो कॉन्सेप्ट मैंने बनाया है उस कॉन्सेप्ट के थ्रू हम देखें इस पॉलिसी को, तो उसके लिए मैंने स्पेशली एक टेबल तैयार किया हुआ है, जो कि आप चाहें तो स्नैपशॉट ले सकते हैं या प्रिंट आउट ले सकते हैं, इसी के थ्रू आप समझा सकते हैं कस्टमर को। तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे पहला जो कॉलम है वो है टर्म का, यानी कि जो प्लान है वो है पच्चीस साल का। प्लान भी मैं आपको नाम बताया था, प्लान का नाम है जीवन लाभ पच्चीस सोलह, यानी पच्चीस साल का टर्म, सोलह साल प्रीमियम पेइंग टर्म। अब टेबल नंबर है नौ सौ छत्तीस, तो आप यहाँ से टर्म देख सकते हैं और ईयरली प्रीमियम देख सकते हैं। तो इक्यावन हज़ार सात सौ उनसठ पहले साल में है, एडिशन होगा LIC से इक्यावन हज़ार सात सौ का, जो कि है बोनस। यहाँ पे मैंने लिखा है yearly bonus from LIC. Bonus change होता रहता है थोड़ा बहुत, बट बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं, वो डिक्लेयर एवरी ईयर होते हैं, आप चेक कर सकते हैं। सेम दूसरे टर्म से आप देख सकते हैं पचास हज़ार छः सौ चौवालीस एडिशन होगा इक्यावन हज़ार सात सौ, जो कि होता रहेगा कब तक, सोलह साल तक। आप देख सकते हैं यहाँ पे सोलह साल जो टर्म है वहाँ तक होता रहेगा। अब सोलह साल के बाद आपको जो पचास हज़ार छः सौ चौवालीस है वो नहीं भरना है, बाकी के जो बचे हुए नौ साल हैं। तो होगा क्या, आपका भी पैसा LIC ऐड करके यहाँ पे आप देख सकते हैं इक्यावन हज़ार सात सौ प्लस पचपन हज़ार, यानी कि अराउंड एक लाख से ज़्यादा LIC सेव करती रहेगी बाकी के नौ साल तक।
ठीक है। तो यानी कि सोलह साल में जो आपने पचास पचास हज़ार रुपये भरा और पचास पचास हज़ार रुपये LIC ने दिया, तो सोलह साल में सोलह लाख हो गए जमा। बाकी के जो लास्ट के नौ साल हैं उसमें आपका भी पैसा LIC भर रही है, यानी कि बाकी के नौ साल एक एक लाख करके नौ नौ लाख वो हो गए, तो सोलह और नौ पच्चीस और तीन लाख सवा तीन लाख के करीब आपका लॉयल्टी एडिशन और फाइनल एडिशन मिला के अमाउंट हो रहा है। तो टोटल आपका जो रिटर्न होगा वो होगा अट्ठाईस हज़ार, अट्ठाईस लाख सत्तासी हज़ार रुपये। अब जो इक्यावन हज़ार सात सौ बोनस है ये आप कैलकुलेट कर सकते हैं, जो भी बोनस डिक्लेयर होता है उसके अकॉर्डिंग। जो ये बाकी का मैंने कॉन्सेप्ट दिया है नौ साल का, वो आप देख सकते हैं बोनस प्लस एफ ए वी। अब जो एफ ए वी का अमाउंट था मैंने आपको दिखाया था पिछले स्लाइड में चार लाख पचानवे हज़ार, उसको आप कस्टमर को बता सकते हैं डिवाइड करके कि चार लाख पचास हज़ार डिवाइड बाई नाइन, यानी कि पचपन हज़ार रुपया वो हो रहा है फैब का अमाउंट, फाइनल एडिशन बोनस का। तो वो बाकी के नौ साल में आप जो बाकी के लास्ट के नौ साल है वहाँ पे आप उन्हें दिखा सकते हैं कि इस तरीके से LIC ये आ, प्लान में आपको बेनिफिट देती है। तो ये एक सिर्फ कॉन्सेप्ट है गाइस, बाकी नॉर्मल प्लान है LIC jeevan labh, जो कि सबसे एक बेस्ट सेलिंग प्लान है, सबसे ज़्यादा रिटर्न मिलता है। लेकिन इस कॉन्सेप्ट के थ्रू बताएंगे तो कस्टमर को भी फील होगा कि हाँ इसमें हर साल पचास हज़ार वो दे रहे हैं, पचास हज़ार LIC से बोनस मिल रहा है, यानी कि डबल हो रहा है उनका हर साल पैसा, एक एक लाख रुपया सेव हो रहा है। आप पचास हज़ार बचा रहे हैं लेकिन एक लाख रुपया LIC सेव कर रही है। और जो लास्ट का नौ साल है उसमें कुछ भी नहीं देना, फिर भी LIC एक एक लाख रुपया सेव करेगी। और जब पूरा हो जाएगा टर्म पच्चीस साल तो as a loyalty addition LIC तीन लाख रुपये और ऐड करेगी, तो टोटल अट्ठाईस लाख सत्तासी हज़ार रुपये का यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा। तो ये है इजी बेनिफिट इलस्ट्रेशन। अब हम बढ़ते हैं प्लान की डिटेल पे। मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया jeevan labh plan है, टेबल नंबर है नौ सौ छत्तीस, एज मैंने यहाँ पे पच्चीस साल का लिया है, सम एश्योर्ड ग्यारह लाख रुपये का लिया है और पच्चीस साल का टर्म है, टर्म सोलह साल का है। अब देखते हैं प्लान का जो बेनिफिट का एक समरी। तो LIC jeevan labh जो है नाम से बता रहा है एक लो प्रीमियम और हाई मैच्योरिटी बेनिफिट वाला प्लान है। ये प्लान बहुत ही परफेक्ट चॉइस है उन सभी के लिए जो एक अच्छा कॉर्पस क्रिएट करना चाहते हैं फ्यूचर में। पच्चीस साल, साल का प्लान प्रीमियम है, इसमें मैच्योरिटी अट्ठाईस लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ की मिलेगी। आपको पेमेंट सिर्फ आठ लाख ग्यारह हज़ार का करना है सोलह साल में। ये प्लान इंश्योरेंस भी ऑफर करता है जिसमें ग्यारह लाख रुपया होता है और एक्सीडेंटल पे डिसेबिलिटी का भी ग्यारह लाख रुपया है। In case of permanent disability, अगर परमानेंट डिसेबिलिटी किसी को हो जाती है तो उसमें नौ हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये का मंथली पेमेंट भी मिलता रहता है दस साल तक के लिए। तो ये भी इसमें इंक्लूड रहता है परमानेंट डिसेबिलिटी का भी। यहाँ पे टैक्स बेनिफिट पंद्रह हज़ार सात सौ इक्यावन रुपये तक का ईयरली मिल सकता है जो आपने प्रीमियम पेड किया है उस पर।
और जो, जो यहाँ पे अमाउंट है मैच्योरिटी वाला और जो सर्वाइवल अमाउंट है वो भी टैक्स फ्री होता है अंडर सेक्शन टेन टेन डी। तो गाइस ये प्लान था। आई होप कि आपको प्लान समझ नहीं आ गया होगा। स्टिल अगर समझ नहीं आया तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं दोबारा एक वीडियो बना के और डिटेल्ड जो ये बेनिफिट्स इलस्ट्रेशन है उसको समझा दूंगा। हाउएवर आई होप कि आपको समझ आ गया होगा। मैंने सिर्फ यहाँ पे बोनस का बताया है, जो ईयरली बोनस डिक्लेयर होता है LIC का, वो इस प्लान में अगर आप पचास हज़ार भर रहे हैं तो उस पर इक्यावन हज़ार सात सौ रुपये तक का बोनस आएगा। और जो लास्ट के नौ साल का मैंने दिखाया है तो वो बोनस ही दिखाया है मैंने, बिकॉज बोनस तो डिक्लेयर होगा ही, प्लस जो फाइनल एडिशन बोनस का अमाउंट है यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था वो अमाउंट को मैंने नौ पार्ट में डिवाइड कर दिया। ये जो फाइनल अमाउंट का है चार लाख पचानवे हज़ार, इसको मैंने डिवाइड बाय नाइन कर दिया है तो वो पचपन हज़ार रुपये के करीब आ जाएगा। तो वो यहाँ पे मैंने ऐड करके दोनों लिखा हुआ है, ये वाला इक्यावन हज़ार सात सौ बोनस प्लस पचपन हज़ार फैब, दोनों मिला के एक लाख से ऊपर बाकी के नौ साल तक LIC खुद भरेगी। और लास्ट में लॉयल्टी एडिशन करके, लॉयल्टी एडिशन ये दो लाख अट्ठासी हज़ार रुपये एडिशनल ऐड करके दो अठाई अट्ठासी लाख सत्तासी हज़ार रुपये मिल जाएगा as a maturity. I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होंगे। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.